आपकी मेहनत बरबाद हो रही है, आपका जीवन निकला जा रहा है, आप जो तने भी आपके सपने हैं, आप जो काम करना चाह रहे थे, अपने बच्चों के भविश्य को बनाना चाह रहे थे, उनको आपको परे करना पड़ रहा है, और देखिए दरसल एक बात समझ इनके जो सारे नेता हैं ना, बड़े विचित्रे टाइप के नेता हैं, पहले तो हमारे सिंध्या जी, जानते हैं, मैंने उनके साथ यूपी में काम किया, अब क्या है, क्या है कि कदवे थोड़े छोटे पड़ गए, लेकिन अहंकार में तो भाई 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 जब हम काम कर रहे थे यूपी में, हम यूपी में काम कर रहे थे, तो देखो यूपी वालों के तो हम भी यूपी के हैं, आदत हैं, हम लोग शिकायत, गुसा, नाराज़्गी, सब निकाल देते हैं, महराज बोलने की आदत नहीं है लेकिन भैया उनके पास जो भी कारी करता जाता था कहते हैं, दीदी कि हम क्या करें, महराज, महराज कहना पड़ता है हमारे मुझसे नहीं निकलता तो फिर कुछ काम ही नहीं होता हमारा वैसे उनोंने अपने परिवार की परंपरा अच्छे से निभाई है विश्वास घात तो बहुतों ने किया है लेकिन इन्होंने ग्वालियर और चम्बा की जनता के साथ विश्वास घात किया है आपके पीठ में छुरब होका है बनी बनाई सरकार को गिरा दिया और वो बनी बनाई सरकार आप की थी, आपने वोट दिया था उसके लिए साड़े तीन साल से इस सरकार ने आपको 21 रोजगार दिये है वो सरकार कॉंग्रेस की थी, मैंने जैसे कहा 36 गड़ में देखिए, बेरोजगारी का दर क्या है आप ही के साथ धुका हुआ है पता चले चला की दिन भर पिक्चर देखते रहते है कौन क्या पहना है उसकी बड़ी चिंता रहती है ने आपके पास कपड़े लट्टे नहीं है, आप कुछ खरीद नहीं पा रहे है आप किसानी खेती में कमा नहीं पा रहे है, इसकी कोई चिंता नहीं है आगे चलिए विश्व प्रसिद महान अभी नेता श्री शिवराद चौहान उर्फ मामा जी आक्टिंग में तो अमिताब बच्चन के कान काट लें लेकिन जब काम की बात होती है तो फक्षिया सरानी का रोल पकड़ लेते हैं और मोदी जी का तो आप पूछिये ही मत पहले ऐसे प्रधान मंत्री है जो पर्मिनेंट अपनी ही पीडा में परेशान रहते हैं करनाट का गए बड़ी लंबी लिस्ट ले गए कि भाई मुझे इत्ती गालिया दी है यहां यहां भी कहने लगे मुझे इत्ती गालिया दी है रोते ही रहते हैं लगता है आपने वो सल्मान खान की पिक्चर देखिए तेरे नाम उसमें सल्मान खान शुरू से अंध तक रोते ही रहते हैं मैं तो कहती हूँ मोदी जी के लिए भी पिक्चर बना देते हैं उसका नाम रखेंगे मेरे नाम वैसे एक बात है वैसे एक बात है मोदी जीना आदमी की पहस्चान में टॉप क्लास है दुनिया भर के गद्दारों और कायरों को एकठा करके अपनी पार्टी में ले लिए मुझे तो बिचारे RSS और भाजपा के जो अच्छे कारे करता है जो सालों से संघर्ष कर रहे अपनी पार्टी के लिए उन पे तरस आती है कि क्या पता ये कायरों की सेना ही उनकी पार्टी को चलाने ला लगे ये है हालात अब मजा के एक तरफ आपके काम की बात करते हैं देखें मैं आपसे एक सीधी सी बात कहती हूँ हम मध्यप्रदेश में हैं बगल में 36 गड़ है वहां कॉंग्रेश की सरकार है यहां भाजप्पा की सरकार है तो देखते हैं भई आपकी सरकार ने क्या किया 36 गड़ की सरकार ने क्या किया और देखते हैं का मतलब यह नहीं है कि प्रियंका गांधी स्टेज बे खड़ी है कह रही है तो आप मान जाए मत मानिये आप खुद पता करिए कोई 36 गड़ में रहता है राजस्थान में रहता है कॉंग्रेस में किसी अन्य प्रदेश में रहता है तो आप खुद पता कर लीजिए वहां की परिस्तितिया कहा है क्या है मेरी बातों पे मत चलिए मेरा काम है आपको बताना मैं बताऊंगी देखिए 36 गड़ में किसानों के कर्ज माफ हुए मैंने आप से कहा कि धान 2600 रुपे कहा 2600 हो गया है अब पहले 24 था 2600 हो गया है जो महंगाई देश की जो केंदर सरकार है उसने थोपी है जनता पे उससे बचाया जा रहा है लोगों को जो आपके पैसे हैं आपकी जेब में वापिस दिये जा रहे हैं यहां जब भी यह सवाल उठता है भाजपा के प्रदेशों में उनकी सरकारों में तो जवाब यही आता है कि पैसे नहीं है आप OPS को देखिए कॉंग्रेस के हर प्रदेश में आज OPS लागू है हमने OPS लागू किया वाँ उन्होंने पैसे रोक रखे हैं 36 गड़ में कि जब हम लागू कर भी रहें तो वो कह रहे हम नहीं देंगे क्यों जब यह सब को बड़े बड़े उद्योगपतियों के कर्ज माफ कर सकते हैं बड़े बड़े उद्योगपतियों को जो आपकी संपती है वो सौंप सकते हैं तो आपके लिए आपके जेब में चाए आपका पेंशन हो चाहे आपके कर्द माफ करने की बात हो चाहे महिलाओं के लिए कुछ राहत हो इसकी बात क्यों नहीं कर सकते हैं ये क्यों नहीं कर सकते हैं अब आप बताओ, आपके इलाके में पता नहीं, अवारा पशु का है, कि है समस्या केतों में, है की नहीं है, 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 चलो, यूपी में बहुत है, यूपी में बहुत है, और पूरे मध्यप्रदेश में, जहां-जहां में गई हूं, वहां बहुत समस्या है, तो अब हम देखत कि देखो यह बड़ी समस्या है, इससे किसान जूज रहा है, रात को आवारा पशु आता है, खेत खा जाता है, तो महलाएं दिन भर खेती के पहरी दारी करती है और रात को किसान जाता है, वो बेचारा बैठा रहता है पूरी रात, तो हमने सोचा कि किस तरह से इस समस्या को सुलजाया जाए तो क्या किया उन्होंने हजारों गौठान बना दिये और उन गौठानों यह ऐसे गौठान नहीं है जैसे इधर उधर दिखते हैं कि गाउ माता को वहाँ छोड़ दिया पानी नहीं है चारा नहीं है छत नहीं है और वहाँ पड़ी रहती है ऐसे गौठान नहीं उन्होंने सोचा कि ऐसे गौठान बनाएंगे जिससे जो गाउं की अर्थ वेवस्ता है वो मजबूत हो जाएगी तो क्या किया वहाँ जो स्वयम सेवा समू है महिलाओं के वो बनवाए महिलाओं को रोजगार दिया ये कह दिया कि अगर आप गोबर बेचेंग हम गोबर आपसे खरी देंगे सरकार जनता ने जनता से कहा कि हम गोबर खरी देंगे तो क्या हुआ लोगों ने आवारा पशू रखने शुरू किये क्योंकि उससे कमाई शुरू हो गई तो आवारा पशू रखना शुरू किया उसकी गोबर सरकार ने खरी दी उसमें से गोबर गयास बनाया और इसी चीज़े बनाई और गोठान में खूब रोजगार दिलवाए खासतोर से महिलाओं को तो वहां मैं ऐसी महिलाओं से मिली हूँ जो उन गोठानों में काम करके अपने स्वयम समू द्वारा स्वयम सेवा समू द्वारा एक लाख से छे लाख रुपे कबा रही है महिलाएं तो एक बड़ी समस्या थी उसको सुलजाने के लिए दिवांग लगा आगया और ये तैक किया गया कि हम इस तरह से सुलजाएंगे कि जनता की सुविधा हो जाएगी और आज मध्यप्रदेश में किसान उसी से जूज रहा है मैं तो कहती हूँ नकल ही कर लेते 36 गड़ में जो प्रोग्राम है जो योजना है उसकी नकल करके यहां कर लेते उतना भी नहीं किया तो जो आपकी बड़ी-बड़ी समस्याएं हैं उससे आज आप जूज रहे हैं बहुत परिशान है